हेलो बच्चों, जो भी बच्चे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं वो एक प्रॉब्लम को बहुत ज़्यादा फेस करते हैं और वो ये है कि बच्चे अच्छी खासी पढ़ाई करने के बाद, अच्छा खासा समय देने के बाद कई बार जो भी उनके इंस्टीट्यूट में रेगुलर टेस्ट होते हैं या फिर कोई पीवाईक्यू के जो टेस्ट होते हैं, जब भी उन टेस्ट को देते हैं तो वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते। कहने का अर्थ है कि उनके जो मार्क्स आ रहे होते हैं टेस्ट में वो कई बार उनके एफर्ट्स के या फिर उनकी पढ़ाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होते। बच्चे को ऐसा लगता है कि सर मैंने पढ़ाई तो 220 नंबर 230 नंबर के आसपास ही कर रखी थी, लेकिन मेरे नंबर जो है वो 160 170 के आसपास ही रह जाते हैं। किन किन पॉइंट्स का ध्यान रखें कि आपके रेगुलर टेस्ट के अंदर नंबर बढ़ें और आप आगे जाके अल्टीमेटली अपने जेईई या नीट के अंदर एग्जाम में बहुत अच्छा कर पाओगे, इस बात को हम इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। आपके मन में फिर भी कोई डाउट रह जाए तो बेटा आप कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। Although I will make sure that कि आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए टेस्ट के बारे में वो सारे के सारे इंफॉर्मेशन मैं इसी वीडियो के थ्रू समझा दूं। ऑल्दो ऑफ कोर्स इस कॉम्प्लिकेटेड बात को समझाने में मुझे समय लग सकता है, इसलिए वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, तो किसी बच्चे को अगर बड़ा फास्टली देखना हो तो 1.25x पे आप इस वीडियो को देख लीजिएगा। सबसे पहली बात मैं इस बात को क्लियर कर दूं कि कोई भी बच्चा जेईई या नीट के एग्जाम में अगर अच्छा करना चाहता है, बढ़िया करना चाहता है, टॉप की रैंक लेकर आना चाहता है, तो वो ये जो मॉक टेस्ट हैं या फिर जो इंस्टीट्यूट के जो एग्जाम है उनको लाइटली नहीं ले सकता। और टेस्ट देने का एक पूरा का पूरा प्रोसेस होता है, उस पूरे के पूरे इस प्रोसेस की इकोसिस्टम को समझना बहुत जरूरी है। और एग्जाम में एक्सेल करने के लिए, एग्जाम में अच्छा करने के लिए ये एक ऐसा टूल है जो एक तरह से कंपलसरी है, इसके बिना एग्जाम में अच्छा किया जा ही नहीं सकता। मैं खास तौर से उन मक्कार बच्चों को कहूंगा जो बच्चा ये कहता है कि सर मैं अभी तो एक काम करता हूं कि सिलेबस कंप्लीट कर लेता हूं, मैं एग्जाम तो बाद में दूंगा, मॉक टेस्ट तो मैं बिल्कुल लास्ट के एक महीने में खूब सारे दूंगा। तो मैं उन सभी बच्चों को कहूंगा कि बेटा आपकी सिर्फ और सिर्फ ये मक्कारी है, और एज ए टीचर मुझे तो ये कहना ही पड़ेगा, I have to point it out कि बेटा ये तेरी मक्कारी है, इस मक्कारी से बाहर निकले। क्योंकि आज से अगर तुमने टेस्ट देने स्टार्ट की, रेगुलरली अगर तुमने अगर टेस्ट दिए तो तुम्हारे पास फिर भी एक कुशन टाइम बचेगा, तुम्हारे पास एक बफर टाइम बचेगा कि अपनी उन गलतियों को तुम सुधार सको, उनमें तुम कुछ बेटर कर सको। बाद में आगे जाके इस इस बात का समय मिलेगा ही नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई बच्चा कहे कि सर मैं तो है ना दिसंबर एंड और जैन में खूब सारे टेस्ट दूंगा जेईई मेन के पहले अटेम्प्ट से पहले, तो उस टाइम होगा क्या कि तुम टेस्ट तो चलो खूब सारे दे लोगे, लेकिन पता लगा कि तुम्हें कोई ना कोई अपने बारे में बात पता लगी कि यार ये वाली चीज मेरे से बड़ी दिक्कत है, मैं इस तरह के सवाल काफी गलत करता हूं या फिर मेरे में ये कमी है, तो आपके पास वो समय बचेगा ही नहीं कि आप अपने अंदर कोई ना कोई अच्छे परिवर्तन ला सकें और अपनी उन कमियों को दूर कर सको। अभी आपके पास वो समय है कि आप अपनी गलतियों पर काम कर सको और अच्छे से अच्छी रैंक ला सको। तो अल्टीमेटली किस बात से डिसाइड होगा कि आपको कौन सी ब्रांच मिलती है, कौन सी आईआईटी मिलती है, कौन सी एनआईटी मिलती है, कौन सी ट्रिपल आईटी मिलती है, एग्जाम से डिसाइड होगा। तो अल्टीमेट एम तो ये है कि मुझे एग्जाम में अच्छा करना, और एग्जाम में अच्छा करने के लिए हमें रेगुलर टेस्ट लगातार देते रहने चाहिए और वो सारे के सारे टेस्ट की रिलेवेंस एक्चुअल एग्जाम के हिसाब से होनी चाहिए, ना उनसे ईजी ना उनसे बहुत ज़्यादा टफ। और उन्हीं एग्जाम को लगातार देते देते अगर बच्चा अगर कोशिश एफर्ट्स लगातार मारेगा तो मुझे बहुत विश्वास है कि वो अपने परफॉर्मेंस को लगातार इंप्रूव कर लेगा। ऑफ कोर्स इस इंप्रूवमेंट में समय लगता है, कंसिस्टेंसी लगती है, उसके लगातार एफर्ट लगते हैं, लेकिन अगर कोई बच्चा अगर कंसिस्टेंट एफर्ट्स अब से लेकर अगले आठ नौ महीने तक लगाएगा तो I am very sure कि उसके एडवांस में अच्छी रैंक आएगी। अभी भी अच्छा खासा समय बचा है, सारी बातों को ध्यान से इत्मीनान से सुने और उनको इंप्लीमेंट करें, because I because we all know it very well कि ना सुनते सभी हैं, मानते कमी बच्चे हैं। तो जो बच्चे मानने वाले होंगे उनको ऑफकोर्स इस बात का फर्क पड़ेगा कि आज के दिन मैंने बच्चों से क्या बात की थी। सबसे पहली बात, जैसे बेटा आप किसी भी इंस्टीट्यूट में पढ़ते हो, आप किसी ऑनलाइन में पढ़ते हो, किसी ऑफलाइन में पढ़ते हो, आप कंपटीशन के स्टूडेंट हैं, कंपटीशन के यूट्यूब के स्टूडेंट, आप जहां कहीं भी पढ़ते हो, आपके लिए टेस्ट कंपलसरी है। अगर आपको अच्छी आईआईटी, एनआईटी या मेडिकल कॉलेज चाहिए तो आप टेस्ट को इग्नोर नहीं कर सकते हो। टेस्ट को इग्नोर करना मतलब अपनी पूरी की पूरी पढ़ाई की तिलांजलि देने के बराबर ही है। तो प्लीज पीरियोडिक टेस्ट दें। एज ए टीचर मैं तो हाथ जोड़ के कहूंगा कि बेटा टेस्ट जरूर दें। नंबर कम आना ज्यादा आना ये सेकेंडरी चीज है, प्राइमरी चीज है कि टेस्ट दें जरूर। अगर नंबर कम आते हैं तो उनके कारणों को फाइंड आउट करके उन पर काम किया जा सकता है, लेकिन काम तो कब तब स्टार्ट होगा जब कम से कम टेस्ट दूं। तो टेस्ट से डरे नहीं, टेस्ट को फेस करें। और जो भी आपके मॉक टेस्ट हैं, आपके भले ऑफलाइन कोचिंग में जो इंस्टीट्यूट होते हो उनमें आप एग्जाम देते हो, बिल्कुल दीजिए, अच्छे से दीजिए। और अगर नंबर कम आते तो हताश ना हो, दूसरे बच्चों से कंपेयर ना करो, और इवन दूसरे बच्चों से बेटर करने की जरूरत भी नहीं है। तुम्हें तो इस बात की ज्यादा जरूरत है कि यार आज मेरा नंबर जो है वो अस्सी आ रहा है, मैं अगले टेस्ट में कोशिश करूंगा कि नब्बे आए, अगले में सौ आए, अगले में एक सौ दस आए, अगले में एक सौ पंद्रह आए, ऐसे करते करते ग्रेजुअली मुझे जब जेईई मेन का एग्जाम आएगा तो मुझे वन एटी, वन नाइनटी के आसपास नंबर लेके आने। This is not the race against against the other aspirants, it is the race against time. Have patience और लगातार कॉन्शियस एफर्ट्स मारें, लेकिन रेगुलर टेस्ट जरूर दें और अपनी कमियों पर काम करें, टेस्ट छोड़े नहीं। पहली बात बढ़ाइए। दूसरी ये कि कई बच्चों को ये डाउट रहता है कि सर मैं अभी जेईई मेन के ही टेस्ट दूं या जेईई या एडवांस दोनों की मिलाकर दूं। तो देखो इसमें मैं एक रफ सा एल्गोरिदम बता देता हूं कि जिस किसी बच्चे के मार्क्स एक सौ अस्सी के ऊपर आ रहे हैं अपने इंस्टीट्यूट के जेईई मेन के टेस्टों के अंदर, वो जेईई एडवांस के रेगुलर टेस्ट भी लगातार देते रहे, क्योंकि बेटा जितने भी इंस्टीट्यूट हैं अच्छे इंस्टीट्यूट हैं वो जेईई मेन के टेस्ट भी लेते हैं, एडवांस के टेस्ट भी लेते हैं। किसी एक वीक जेईई मेन का ले लिया, फिर दो वीक छोड़ के एडवांस का ले लिया, ऐसे करते हैं। तो किसी बच्चे के अगर एक सौ अस्सी से ज्यादा नंबर आ रहे हैं जेईई मेन के पेपर के अंदर, वो एडवांस के पेपर भी जरूर दें, आपकी परफॉर्मेंस बेटर ही होगी। लेकिन अगर किसी बच्चे के नंबर एक सौ चालीस से अगर कम है तो वो एक बार चाहे तो एडवांस के टेस्ट छोड़ सकता है। मैं ये कह नहीं रहा हूं कि छोड़ो, मैं उसको कह रहा हूं जिस बच्चे को एडवांस के टेस्ट से डर लगता है वो अगर एक बार चाहे तो छोड़ सकता है। ऑल्दो मैं तो कहूंगा कि देना चाहिए, बट एक सौ चालीस से कम नंबर किसी बच्चे का वो चाहे तो एडवांस के टेस्ट छोड़ सकता है, आइडियली देना चाहिए।
जिन बच्चों के नंबर 140 से लेकर 180 के बीच में, वो अपनी स्थिति के हिसाब से, अपने सिचुएशन के हिसाब से सोच लें कि उन्हें एडवांस का एग्जाम देना है या नहीं देना है। मैं तो कहूंगा कि देना चाहिए। फिर भी किसी बच्चे को लगे कि सर मैं एडवांस का एग्जाम देने में टाइम भी लगता है, छः घंटे लगते हैं, और फिर से मुझे उतना आउटपुट की फीलिंग नहीं आती, उस टाइम को अगर मैं किसी प्रैक्टिस में यूज़ करता है, फिर जेईई मेन का टेस्ट देने में अगर यूज़ करता तो शायद मैं बेटर कर पाता, तो इट्स अंडरस्टेबल। तब उस केस में आप अगर जेईई एडवांस का एग्जाम स्किप करना चाहो, जेईई एडवांस के मॉक टेस्ट अगर स्किप करना चाहो तो it's understandable, it's okay. But 180 से ऊपर अगर नंबर आ रहे हैं रेगुलरली तो जेईई एडवांस का एग्जाम जितने भी आपके मॉक टेस्ट आपके इंस्टीट्यूट में होते हैं वो देने कंपलसरी ही है आपके लिए, ठीक है। Next is chapter wise test versus cumulative test. अब बेटा मैं इन दोनों को डिस्कस करता हूं कि ना किस बच्चे को कौन से कौन से टेस्ट देने चाहिए। देखो यार ना, चैप्टर वाइज टेस्ट तो मुझे ऐसा लगता है कि ना सिर्फ उसी बच्चे को देना चाहिए जिस बच्चे का कॉन्फिडेंस थोड़ा सा शेकी टाइप का सा हो, या फिर किसी बच्चे को ऐसा लगता हो कि यार ये पांच चैप्टर ऐसे हैं जिसमें मैं अच्छा नहीं कर रहा, तो उनके चैप्टर वाइज टेस्ट दे दिए। अदरवाइज आपके जो पीरियोडिक क्यूमुलेटिव टेस्ट होंगे, व्हेन आई से क्यूमुलेटिव टेस्ट, इसमें इसका मतलब जिस टेस्ट के अंदर पांच चैप्टर आ रहे हैं, छह चैप्टर आ रहे हैं, शुरुआत से लेकर अब तक के सारे चैप्टर आ रहे हैं, इन चैप्टर के टेस्ट हमेशा ही ज्यादा इंपॉर्टेंस के होंगे ही होंगे। इसके पीछे कारण ये रहता है कि यार जैसे मान लो कि लेट्स से मैं पहले से पता है कि यार ना मोमेंट कि भाई लेट्स से कि सेंटर ऑफ मास चैप्टर का टेस्ट है, ठीक है, चैप्टर वाइज टेस्ट है सेंटर ऑफ मास का, तो क्या होता है कि बच्चा पहले से ट्यून्ड होता है कि यार मोमेंटम कंजर्व करना है, ठीक है, और बस, और कभी कभी एनर्जी कंजर्व करनी है और ई की इक्वेशन लगानी है। तो वो सवाल जब पढ़ता है तो पहले से ही उसके दिमाग के अंदर सेट रहता है कि मोमेंटम कंजर्वेशन, ई की इक्वेशन और सेंटर ऑफ मास का है, इसी के सवाल होंगे। तो वो हर सवाल को बिल्कुल फ्रेश तरीके से नहीं सोचता। लेकिन जब क्यूमुलेटिव टेस्ट होता है जिसमें पांच चैप्टर, छह चैप्टर, दस चैप्टर एक साथ आते हैं, या फिर फुल सिलेबस टेस्ट जिसमें सारे चैप्टर होते हैं, तो उसमें आपको सवाल को पढ़कर पूरा टाइम सोचना पड़ता है कि हाँ यार ये सवाल में क्या पूछ रखा है, क्या दे रखा है, जो पूछ रखा है और जो दे रखा है उसका जो रास्ता है उसमें कौन से कौन से इक्वेशन बनेगी, अच्छा अच्छा मोमेंटम की इक्वेशन और ई की इक्वेशन बनेगी, तब वो उसको फ्रेशली सोचना पड़ता है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो बच्चा पूरे साल सिर्फ और सिर्फ चैप्टर वाइज टेस्ट दे रहा होता है वो एक्चुअल एग्जाम में फुल सिलेबस टेस्ट में कई बार उतना अच्छा कर नहीं पाता, क्योंकि वो पूरे टाइम ट्यून्ड क्या रहता है चैप्टर वाइज टेस्ट देने में। और चैप्टर वाइज टेस्ट में दिक्कत क्या रहती है कि उसको पहले से पता होता है कि यार ये वाले ये वाले कॉन्सेप्ट लगने हैं, और जब पूरे के पूरे तीस सवाल ऐसे आते हैं, कोई एक सवाल किसी एक चैप्टर का, कोई और सवाल किसी एक चैप्टर का, तो वो फ्रेशली उस सवाल को पढ़कर कॉन्सेप्ट सोच नहीं पाता। पहले क्यों सोच पा रहा था? क्योंकि पहले बेटा उसी चैप्टर के सवाल कर रहा था। तो ऐसे केस में इन दोनों में ज्यादा इंपॉर्टेंट हमेशा ही आपके क्यूमुलेटिव जो पीरियोडिक टेस्ट है वही रहेंगे, बट फिर भी आपको लगातार कुछ चैप्टर वाइज टेस्ट देने ही चाहिए। खास तौर से उन चैप्टर्स के बेटा चैप्टर टेस्ट देने चाहिए जो चैप्टर आपके कमजोर हो, जिनका आपने रिवीजन नहीं किया हो। कई बार ऐसा भी हो सकता है कोई चैप्टर बहुत पुराना हो गया, आपको उसको रिवाइज करना, तो आपको चैप्टर वाइज टेस्ट दे सकते हैं।
लेकिन चैप्टर वाइज टेस्ट ही देकर जेई का एग्जाम देने चले जाओ तो मान के चलो कि बेटा हमारी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नंबर नहीं आएंगे। Cumulative test, full syllabus test compulsory है। इसी तरह से कोई बच्चा ऐसा कहे कि सर मेरा तो कॉन्फिडेंस बहुत शेकी है, सर मैं तो पढ़ाई में बहुत पीछे चल रहा हूँ, सर मैं अगर पांच छह चैप्टर का अगर एक साथ अगर टेस्ट दूंगा तो मैं सर और अच्छा नहीं कर पाऊंगा, वो बच्चा अगर चाहे तो चैप्टर वाइज टेस्ट दे सकता है। लेकिन अगर पढ़ाई बढ़िया चल रही है, सब बिल्कुल कूल चल रहा है, तब उस केस में जो आपके क्यूमुलेटिव टेस्ट हैं जिनमें तीन चार चैप्टर, पांच चैप्टर, दस चैप्टर आते हैं, वो टेस्ट हमेशा ही ज्यादा यूजफुल होंगे ही होंगे। लेकिन chapter wise chapter wise test कैसे यूज कर सकते हो? एज ए रिवीजन टूल की तरह आप उनको यूज कर सकते हो। I think I am explaining too much, but ठीक है, मेरे ख्याल से बात को समझ गए होंगे। फुल सिलेबस टेस्ट कब से दें? यार देखो, मेरा ऐसा मानना है कि ना जो ट्वेल्थ वाला बच्चा है वो लगभग लगभग पंद्रह नवंबर या बेटा ठीक है बीस नवंबर के आसपास तक सिलेबस कंप्लीट कर लेगा, तो बड़े आराम से पंद्रह नवंबर के आसपास से फुल सिलेबस टेस्ट दे सकता है। जो ड्रॉपर बच्चा वो मेरे ख्याल से बीस दिसंबर के आसपास सिलेबस कंप्लीट कर लेगा, तो उसे नियरली फिफ्टीन दिसंबर, टेन दिसंबर या बड़ा इवन बीस दिसंबर के आसपास से वो फुल सिलेबस टेस्ट दे सकता है। रफली आप ऐसा मान सकते हो कि जैसे ही आपका नाइंटी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद से आप फुल सिलेबस टेस्ट देना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि आप सिर्फ और सिर्फ लेट से कि पचास परसेंट सिलेबस कंप्लीट करके बैठे हो और फिर आप फुल सिलेबस टेस्ट देने चले गए। ऐसा करने से आपके टेस्ट देने की जो आदतें हैं वो खराब हो जाएंगी। क्या होगा कि फिर आप पचास परसेंट सिलेबस कंप्लीट करके आए हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ वही चैप्टर आते हैं और अब उनके सवाल छांट छांट के करते रहोगे और हर सवाल के अंदर चार चार पांच पांच मिनट देते रहोगे, क्योंकि बड़ा आपकी आदत पड़ी हुई ना कि भाई मेरे को तो यही वाले चैप्टर आते हैं। तो फिर आप हर सवाल को जब जब चार चार पांच पांच मिनट दोगे तो आपको आदत पड़ जाएगी कि मैं तो जेईई मेन का सवाल भी इतना सारा समय दूंगा। लेकिन आप जानते हो कि जब पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, सारा सारा सिलेबस डन हो जाएगा, तब सेवेंटी फाइव के सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस आपको करने होंगे और उसके अंदर आप पर सवाल बड़ा इतना टाइम नहीं दे पाओगे, दो ढाई मिनट में आपको सवाल करना होगा। ऐसे केस में time management would be an issue. तो ऐसे केस में फुल सिलेबस टेस्ट तभी देना स्टार्ट करें जब नब्बे परसेंट से ज्यादा सिलेबस आपका कंप्लीट हो। अदरवाइज आप अपने जो क्यूमुलेटिव टेस्ट और जो चैप्टर वाइज टेस्ट है उन पर ही भरोसा थोड़ा सा ज्यादा रखें, ठीक है। Next is extremely important. Test देने के तीन स्टेप होते हैं, रिवाइज करना, टेस्ट देना और एनालाइज करना। बहुत सारे बच्चे सिर्फ और सिर्फ टेस्ट देने वाले को ही टेस्ट देना समझते हैं, लेकिन टेस्ट देने में तीन चीजें सीरीज में लगी हैं। क्या बेटा? रिवाइज करना, टेस्ट देना और एनालाइज करना। हमेशा जब भी टेस्ट दें तो रिविजन करके ही जाएं, अच्छे से रिवाइज करें, बढ़िया से रिवाइज करें, सारे फॉर्मूले देखें, सारे कॉन्सेप्ट देखें, सारे थ्योरम देखें, कोई चीज याद ना हो तो लिख लिख के याद कर लें। लेकिन इसका ये अर्थ नहीं कि है ना एग्जाम में लेट से कि तीनों सब्जेक्ट मिलाकर पंद्रह चैप्टर पूछ रहे हैं और अच्छे से रिवाइज करने के चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ पांच चैप्टर रिवीजन करके चले गए और उन पांच चैप्टर में डेरिवेशन भी देख रहे हैं, टफ सवाल भी देख रहे हैं और एकदम गहराई से हर बात कर रहे हैं और बाकी दस चैप्टर देखे नहीं। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। परफेक्शनिस्ट ना बने, ऐसे नहीं कि पूरी की पूरी क्लास नोट्स को वापस देख लिया, ऊपर ऊपर से पढ़ो, सुपरफिशियली पढ़ो, जो चीजें याद रखने वाली वो याद रखो। अगर आरबीडी पढ़ना है तो ये पढ़ो कि हाँ भैया देखो ऐसा है, कि ये ये बॉडीज हैं, इनका इन इन एक्सेस के अबाउट ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। दो थ्योरम बड़ी काम की हैं, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम और पैरेलल एक्सिस थ्योरम, ये क्या कहते हैं मुझे पता लग गया। रेडियस ऑफ गायरेशन ये होता है, दैट्स इट. फिर आगे बढ़े, अच्छा टॉर्क ऐसे लिखते हैं, torque is equals to I alpha पे एस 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 सवाल करते हैं, फोर्स कपल ये होता है, point of application of force ये होता है, इक्विलिब्रियम के सवाल के अंदर हम ऐसे ऐसे टॉर्क को बैलेंस करते हैं। एंगुलर मोमेंटम ऐसे ऐसे लिखते हैं, angular momentum about an axis ऐसे लिखते हैं, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन के इजी इजी वाले सवाल ऐसे होते हैं। बस ऐसा करते करते धीरे धीरे आगे बढ़ो और उस पूरे के पूरे आरबीटी को अगले 40-45 मिनट में ही रिवाइज कर लो। कहीं फंसो, कोई चीज याद ना रहे तो दो बार लिख कर याद करो, लेकिन ऐसा नहीं कि उस आरबीटी के हर सवाल को वापस से कर रहे हैं, गहराई से हर बात पे जा रहे हैं और उसी आरबीटी को रिवाइज करने में ही तुमने कोई तीन घंटे लगा दिए। अकेला आरबीटी थोड़ी पूछेंगे, बाकी चैप्टर भी पूछेंगे। तो तुम मूव ऑन करना सीखो, आगे बढ़ना सीखो, परफेक्शनिस्ट ना बनो, बट रिवीजन करके जरूर जाएं, सारे फॉर्मूले, सारे कॉन्सेप्ट, सारे थ्योरम्स देख के जाएं, डेरिवेशंस ना देख के जाएं, टफ सवाल ना देख के जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। नेक्स्ट is, जब भी पेपर दें, मैंने बड़ा लिखा नहीं इस बात को, लेकिन जब भी पेपर दें फुल कंसंट्रेशन, फुल फोकस के साथ पेपर दें। मेरी इस बात को ध्यान से सुनना। देखो यार, हम लोगों को क्या होता है कि आदत पड़ जाती है। जैसे मान लो कि पेपर आया और पेपर को हमने बिल्कुल आराम से कूल कूल तरीके से आधे टाइम गाने सुनते हुए ऐसे टेस्ट दे दिया, तो फिर क्या होगा कि हम ट्यून्ड ही नहीं है लगातार तीन घंटे तक फुल फोकस और फुल इंटेंसिटी के साथ एग्जाम देने के लिए। फिर हमारी प्रैक्टिस ही नहीं है। फिर अचानक से बीस जैन को जब मान लो जेईई मेन का एग्जाम आएगा तो मैं तीन घंटे एग्जाम एक्चुअली नहीं दे पाऊंगा उस फुल कंसंट्रेशन और फुल फोकस के साथ। तो आदत डालना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए जितने भी आप टेस्ट दें आपके इंस्टीट्यूट में जो भी टेस्ट होते हो उन सारे के सारे के सारे टेस्ट को कोशिश करो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही दें। पेपर पेन पे जेईई वाले बच्चे एग्जाम ना दें, नीट वाले बच्चे दे सकते हैं। पेपर पेन वाले टेस्ट का इतना यूज आपके लिए नहीं है, आपके लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जितने भी थे उसमें फुल कंसंट्रेशन, फुल फोकस, सारा का सारा बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। नंबर कितने आते हैं वो अलग बात है, लेकिन उस तीन घंटे के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ उस एग्जाम में ही पूरे के पूरे खोए रहे। फिर क्या होगा कि इतने सारे जब आप टेस्ट दोगे, इस तरह से तीस चालीस टेस्ट देके आप जब बीस जैन को एग्जाम देने जाओगे तो उस तीन घंटे में आपका पूरा फोकस, पूरा कंसंट्रेशन बनेगा। और अगर मान लो कि आपने वो तीन घंटे में ऐसे मान लो मटर गश्ती करते हुए एग्जाम दे लिया, बीच में उठ गए, फिर बड़ा वॉशरूम चले गए, फिर पानी पीने आ गए, फिर मम्मी से बात कर ली, ऐसा अगर किया तो फिर अगेन आपका तीन घंटे कंसंट्रेशन एक्चुअल एग्जाम में नहीं बनेगा। तो ऐसे केस में please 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 full focus और फुल कंसंट्रेशन के साथ ही एग्जाम दें, सारा का सारा हंड्रेड परसेंट सिर्फ और सिर्फ एग्जाम पर ही फोकस रखें और कोई चीज पर ध्यान ना रखें। ऐसा हो सकता है कि पहली बार तुम्हें जब एग्जाम दिया तो तुम दो घंटे के बाद तुम्हें लगे कि यार सर है ना, मैं थोड़ा सा थका थका फील कर रहा हूँ, मेरा स्टेमिना लूज हो रहा है, इट्स ओके. अगली बार और कोशिश करो, दो घंटे दस मिनट तक लेके जाओ, अगली बार दो घंटे पंद्रह मिनट तक लेके जाओ, ऐसे चलते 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 ट्राई करते रहो, वो धीरे धीरे टाइम बढ़ जाएगा। है पेशेंस ना, बट लगातार कंसिस्टेंट एफर्ट्स लगाओ तो सही, एफर्ट्स लगाओगे ना बन जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट is, जैसे ही पेपर हो जाए उसके बाद ये पता करो कि कौन से कौन से सवाल आपने नहीं किए और कौन से कौन से सवाल गलत हुए। मेरी बात ध्यान सुनना, जो जो सवाल आपने नहीं किए और जो जो सवाल आपसे गलत हुए उनको वापस से रीट्राई करो बिना सॉल्यूशन देखे, और मेरी बात का भरोसा रखें, इनमें से काफी सारे सवाल तुमसे बन जाएंगे। कुछ बच्चों को अजीब लग रहा होगा लेकिन ये सच्चाई है। मैं एग्जांपल के लिए बोलता हूं कि लेट्स से कि 90 सवाल में से फॉर एग्जांपल किसी बच्चे ने 30 सवाल या तो गलत हो गए या छूट गए। जैसे वो घर पे उन 90 सवालों को करेगा, मैं बहुत सॉरी, जैसे उन 30 सवालों को जो उससे गलत और छूटे उनको जब वो वापस करेगा तो उसमें से कम से कम 10-12 सवाल तो उससे वापस से बन जाएंगे। अब बन जाएंगे, एक्चुअल एग्जाम में नहीं बने, अब बन जाएंगे। कई बच्चों को अजीब लग रहा होगा लेकिन फैक्ट है, सच्चाई है। अब उनको कुछ ऐसा क्लिक कर देगा कि हाँ यार एग्जाम में नहीं वाली गलती करती, अरे यार एग्जाम में वाली बात तो दिमाग में नहीं आई, अरे यार एग्जाम में मैंने है ना इलेक्ट्रिक फील्ड का formula two K P one R cube मैंने के पी वन are cube लगा दिया, गलती हो गई, तो वो अचानक से उसको क्लिक कर जाएगा। तो इनमें से कुछ सवाल ऐसे होंगे जो तुमसे अब बन जाएंगे, और वो जो अब बन गए ना सवाल, वो तुम्हें आराम से हमेशा याद रहेंगे। अगर मान लो कि लेट से डायपोल की वजह से एक्सेस पर इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला है two K P upon R cube, तुमने वहां पर एग्जाम में K P upon R cube लगा दिया, घर आकर जब तुमने उसको सवाल को वापस सोल्व किया और फिर तुम्हें अचानक से याद आया कि अरे यार ये तो two K P upon R cube होता है, तो अब ये वाला पॉइंट जो तुम्हें हमेशा ही याद रहेगा, क्योंकि ये तुमने खुद एहसास किया है, तुमने फील किया है, तो तुम्हें पता लगेगा कि अरे यार ये वाली गलती मुझे रिपीट नहीं करनी है, ये टू का जो फैक्टर वाला जो मिस्टेक है मुझे रिपीट नहीं करनी। तो जब भी इस तरह के सिचुएशन अराइज होगी तो सबकॉन्शियस माइंड आपको कहेगा कि बेटा ध्यान रख, इसका formula two K P one R cube होता है, K P one R cube नहीं होता। तो ऐसे में उन 30 में से 12-13 सवाल तुमसे वापस से अपने आप बिना कोई टेक्स्ट सॉल्यूशन, बिना कोई वीडियो सॉल्यूशन देखे बन जाएंगे। और जब वो बनेंगे तो तुम्हें एक थोड़ा एक्साइटमेंट भी आएगा और तुम्हें थोड़ा सा मतलब एहसास भी होगा कि यार how stupid I was in the exam. और वो जो एहसास है ना, वो तुम्हारे आगे वाले जो मिस्टेक्स हैं, जो आगे एक महीने में, 2 महीने में, 3 महीने में, 4 महीने में, अगले 10 महीने जो होने वाली है, उन मिस्टेक्स को पक्की बात है कि कम करेगा, श्योर बात है। लेकिन कंसिस्टेंट एफर्ट्स चाहिए होंगे, हर बार ऐसा करना, ठीक। जो सवाल बेटा आपसे ना बने उनके पहले आप टेक्स्ट सॉल्यूशन देखें, वीडियो सॉल्यूशन पर ना उछले, सीधा बेटा क्या कहते हैं टेक्स्ट सॉल्यूशन। 90% केस में आपको टेक्स्ट सॉल्यूशन देखते समझ आएगा क्या करना है। 10% केस में ऐसा हो सकता है कि टेक्स्ट सॉल्यूशन ना समझ में आए, तब जाके बेटा आप वीडियो सॉल्यूशन या फिर अपने फैकल्टी से पूछें, अदरवाइज टेक्स्ट सॉल्यूशन से ही आपका सारा सारा काम बड़े आराम से, बड़े इत्मीनान से बन जाएगा, कूल तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट इज, जब भी बेटा आपने टेक्स्ट सॉल्यूशन देख लिया, वीडियो सॉल्यूशन देख लिया, उसके बाद आराम से इत्मीनान से अपने पूरे के पूरे पेपर को अच्छे से एनालाइज करें। एनालाइज करने में मेरे पास कुछ पॉइंट्स हैं, हालांकि मैं किस तरह से एनालिसिस बता रहा हूं मैं उसमें पहले क्लियर कर दूं कि हमारे जो कंपटीशन डिजिटल ऐप पर हम जो टेस्ट लेते हैं उसमें किस किस तरह के एनालिसिस हैं, उससे बच्चा किस तरह से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकता है और किन किन बातों का ध्यान रख सकता है, वो एनालिसिस मैं आपको समझा रहा हूं।
लेकिन ऐसा एनालिसिस बच्चा कहीं भी अगर पढ़ाई कर रहा होगा तो ऐसा एनालिसिस उसके पास अपनी इंस्टीट्यूट की ऐप में या वेबसाइट में आता होगा। नहीं भी आता होगा तो I will discuss कि बेटा आप किस तरह से, है ना, अपने बाकी बच्चों से अपने रिलेटिव परफॉर्मेंस का आइडिया लगाकर आप किन किन बातों का ध्यान रखते हुए पूरे के पूरे पेपर को एनालाइज कर सकते हो। तो चलिए बेटा, मैं एक छोटा सा आपके साथ डिस्कशन कर रहा हूं कि पेपर को किस तरह से एनालाइज करना है। मैंने एनालिसिस के अंदर एक प्रज्वल नाम के बच्चे की एनालिसिस खोल रखी है। फोर्टी थ्री बच्चों के अंदर प्रज्वल की एट्थ रैंक है, तीन सौ में से वन एट्टी सिक्स प्रज्वल के मार्क्स हैं। एक्यूरेसी बेटा लगभग लगभग 74 परसेंट के आसपास है। तीन घंटे पूरे बच्चे ने एग्जाम दिया है। प्रज्वल का जितना सारा का सारा बड़ा जो एनालिसिस है उसको हम डिस्कस करते हैं। बाकी सारे बच्चे भी एग्जैक्टली इसी तरह के सारी सारी बातें एनालिसिस कर सकते हैं और उनसे क्या क्या इन्फ्लुएंसेस ले सकते हैं, अपने अंदर क्या चेंज कर सकते हैं उसको अपन डिस्कस करते हैं। जिस भी इंस्टीट्यूट के अंदर आप पढ़ाई कर रहे होंगे उसके अंदर लगभग लगभग ऐसा सा बड़ा कोई ना कोई एनालिसिस आपके पास होगा ही होगा। उस एनालिसिस से आप क्या क्या इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, उसके बाद उस इंफॉर्मेशन से अपने बारे में क्या जान सकते हो, अपने में क्या कमियां जान सकते हो, उनको कैसे दूर कर सकते हो, उसको हम आराम से डिटेल में डिस्कस करते हैं। अगर आपके इंस्टीट्यूट के अंदर इस तरह का मान लो कि एनालिसिस ना हो तब भी बाकी बच्चों से कैसे कंपेयर करना है, टाइम कैसे आपने स्पेंड किया है, वो काफी हद तक आइडिया आपको बिना इस इंफॉर्मेशन मतलब बिना इस सॉलिड एनालिसिस के भी आपको हल्का फुल्का आइडिया लग जाएगा। तो वो भी कैसे कैसे करना मैं आपको हल्का सा बताऊंगा, सुनिएगा। अगर हम प्रज्वल की बात करें बेटा, उसके बाद रिलेटिव परफॉर्मेंस अगर देखें तो बेटा ये उसकी एक तरह से रिलेटिव परफॉर्मेंस है। इसमें ये प्रज्वल की इंफॉर्मेशन है बेटा, ये उसके बाद टॉपर के साथ कंपैरिजन है, उसके बाद बेटा दस परसेंट ऊपर के जो दस परसेंट बच्चे हैं उनसे प्रज्वल का कंपैरिजन है। ओवरऑल वन एटी सिक्स मार्क्स हैं बेटा, टॉपर के टू सिक्सटी सेवन है और ऊपर के टेन परसेंट बच्चों के टू ट्वेंटी सेवन मार्क्स के आसपास हैं। ये इंफॉर्मेशन मुझे ये बताती है कि आप हमेशा जो कंपैरिजन करो ना वो टॉपर से मत करो, ऊपर के जो दस परसेंट बच्चे हैं उनसे कंपैरिजन थोड़ा सा रैशनल होगा। क्योंकि कई बार ऐसा हो सकता है कि आपके बैच के अंदर बहुत ही बड़ा टॉपर फूड बच्चा फंस गया हो, तो उससे जो कंपैरिजन होगा वो कई बार हमें ट्रू पिक्चर नहीं देता। वो पेपर के बाद, क्योंकि हो सकता है पेपर बहुत टफ हो बट उस बच्चे ने बहुत ही अच्छा कर लिया हो, तो ऐसे केस में वो वाली इंफॉर्मेशन बड़ा कई बार हमारे लिए थोड़ी सी इतने काम की नहीं होती। काम की क्या होती है कि लेट्स से कि अस्सी बच्चों का कोई बैच है, तो जो ऊपर के सात आठ जो बच्चे हैं उन्होंने कैसी परफॉर्मेंस की है उससे हमें काफी हद तक आइडिया लग जाता है। तो वैसे तो आपके पास जिस इंस्टीट्यूट में आप पढ़ रहे होंगे उसमें आपके पास इंफॉर्मेशन आती होगी, अगर नहीं आती है तो जिन बच्चों के मान लो कि अस्सी बच्चों का बैच है तो रफली चेक कर लें कि आठवीं रैंक जिस बच्चे की आई है उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, और उससे अपना एक हल्का फुल्का एक कंपेरिजन कर लें कि यार वो कहाँ खड़ा है और मैं कहाँ खड़ा हूं और मेरे में और उसमें क्या डिफरेंस है। तो प्रज्वल के 186 मार्क्स हैं और बड़ा जो ऊपर के 10 परसेंट वाले बच्चे हैं उनके 227 मार्क्स हैं। इसका मतलब ये कि अभी भी प्रज्वल को काफी अच्छा खासा इंप्रूव करना बच्चा है। ये जो नंबरों का जो डिफरेंस है ये लगभग लगभग 40 नंबर के आसपास का डिफरेंस है। 300 नंबर के पेपर में 40 नंबर लगभग लगभग बड़ा थर्टीन परसेंट थर्टीन परसेंट के आसपास होता है। ये डिफरेंस अच्छा खासा है, टेल्स अस कि अभी भी काफी सारी सारा पढ़ाई करना बाकी है।
इसी तरीके से अगर जैसे मान लो मैं अब सब्जेक्ट पे आता हूँ कि कौन सा सब्जेक्ट हमारा अच्छा है, कौन सा सब्जेक्ट खराब है, ये तो टेस्ट से पता लगेगा। आपकी आप क्या सोचते हो मेरा कौन सा सब्जेक्ट अच्छा है, कौन सा सब्जेक्ट खराब है, उससे बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं पता लगती। एग्जाम बताएगा कि हमारा कौन सा सब्जेक्ट अच्छा है, कौन सा खराब है। जैसे प्रज्वल के 72 है और क्लास के टॉप 10% बच्चों के 75 मार्क्स हैं फिजिक्स के अंदर। इट मींस दैट कि Prajwal is doing very good in physics, कोई दिक्कत नहीं है। अब कंपैरिजन देखना केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में प्रज्वल के 54 हैं और टॉप 10% बच्चों के 81.4 मार्क्स हैं। इसका मतलब केमिस्ट्री के अंदर Prajwal is doing really bad, मतलब उतना अच्छा नहीं कर रहा जितना अच्छा वो फिजिक्स में कर रहा था। मैथमेटिक्स में प्रज्वल के 60 और टॉप 10% बच्चों के 70 मार्क्स है। इसका मतलब यहां पर भी वो कमजोर है, बट इन तीनों को अगर मैं कंपेयर करूं तो इस बात से यह आइडिया लग गया कि प्रज्वल की केमिस्ट्री थोड़ी सी वीकर है। It means that he have to give more time to the chemistry. Your rank determining subject is the subject which is the which is the weakest. जिस सब्जेक्ट में आप सबसे ज्यादा कमजोर हैं, जिसमें आपके नंबर सबसे कम आ रहे हैं, वो आपका रैंक डिटरमाइनिंग सब्जेक्ट है। अगर आप उसको ज्यादा समय दोगे, ज्यादा पढ़ोगे, ज्यादा सवाल करोगे, ज्यादा डाउट पूछोगे, तो उस केस में उस सब्जेक्ट में जो नंबरों का जो इंक्रीमेंट आएगा वो हमेशा ही ज्यादा होगा और आपके ओवरऑल मार्क्स को, ओवरऑल परसेंटाइल को, ओवरऑल रैंक को वो काफी अच्छा खासा जंप देगा। तो ये इंफॉर्मेशन हमें काफी हद तक ये वाली इंफॉर्मेशन देती है। एक छोटी सी मैं बात आपको बताऊंगा इसके अंदर बेटा, अगर मैं क्वेश्चंस की अगर बात करूं तो प्रज्वल ने 51 सही किए। जो टॉप 10% वाले जो बच्चे हैं, है ना, उनके बेटा 58 सवाल सही हुए। प्रज्वल ने इसमें अगर देखो तो बहुत बड़ा ऐसा गैप है नहीं, 51 ये बेटा 58 ये, बड़ा जो गैप आया है वो 18 और 4 में आया। प्रज्वल ने 18 सवाल गलत किए और टॉप 10% वाले बच्चों ने सिर्फ और सिर्फ 4 सवाल गलत किए। जरा कंपैरिजन देखो तो सही कि जो सवाल सही है उसमें प्रज्वल और टॉप 10% बच्चे लगभग लगभग बराबर सही हैं। 51 और 58 की अगर बात करें तो बड़ा लगभग लगभग मेरे ख्याल से 14% के आसपास का मेरे ख्याल से डिफरेंस आ रहा होगा। लेकिन अगर यहां पर अगर आप देखो तो मेरे ख्याल से प्रज्वल ने 4.5 गुना ज्यादा सवाल गलत किए हैं as compare to top 10%। इसका मतलब प्रज्वल ऊपर के जो 10% बच्चे हैं उनके बराबर रैंक इसलिए नहीं ला पाया क्योंकि उसने सवाल गलत ज्यादा किए, है ना, उसने सवाल जो गलत किए वो ज्यादा किए। इट, इस, इससे अब, अब ये तो पता लग गया कि ये सवाल गलत ज्यादा कर रहा है। जो बच्चे के पास बड़ा ये इंफॉर्मेशन ना वो भी सवाल काउंट करे कि उसने कितने सवाल गलत किए, और जो ऊपर के 10% वाले बच्चे हैं उन्होंने कितने सवाल गलत किए। अगर आप सवाल ज्यादा गलत कर रहे हो इट मीन्स दैट कि आपको अपने एग्जाम में एक हल्का सा एग्जाम देने की जो टेक्निक उसमें एक हल्का सा चेंज लेके आना है कि सवाल जब छांटो कि मुझे कौन सा सवाल करना है और कौन सा नहीं करना, उसमें एक बार थोड़ा सा हल्का सा पोज लो और कॉशियसली डिसाइड करो कि ये वाला सवाल मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। अगर सवाल में कुछ पेचीदगी है तो आप उसे एक बार के लिए छोड़ सकते हो और उन सवाल पर फोकस ज्यादा करो जो सवाल आपके जिन सवाल में आप कॉन्फिडेंट थोड़े से ज्यादा हो। जो सवाल गलत हुए हैं 18 प्रज्वल के, मान के चलना कि ये सवाल मोस्टली वही होंगे जिनमें प्रज्वल कॉन्फिडेंट था। भाई जो सवाल छूट गया वो तो नहीं आता है ना, ठीक, कोई बात नहीं, लेकिन बच्चा जो सवाल गलत करता है उसमें से मोस्टली सवाल वही होते हैं जिसमें उसको लगता है मैं कर लूंगा, और फिर उसका गलत होता है। और उसमें अक्सर दिक्कत किसकी आती है, सिली मिस्टेक की, कैलकुलेशन मिस्टेक की। तो अब प्रज्वल को क्या करना चाहिए कि इन 18 सवालों के साथ स्पेशल टाइम स्पेंड करना चाहिए और हर सवाल के आगे लिखना चाहिए कि मेरे से क्या गलती हुई। And most of the cases में वही सिली मिस्टेक और कैलकुलेशन मिस्टेक एस या फिर फोकस की जो कमी है, इंटेंसिटी की जो कमी है, यही कारण मेन आपको मिलेंगे। और जैसे एक कारण लेके हर कारण को लिखें, अगली बार इन 18 को बड़ा घटाते घटाते 16 करो, 15 करो, 11 करो, है ना, ऐसे घटाते घटाते उनको भी 4-5 के आसपास लेकर आओ। जैसे ये 18 घटकर मान लो 4 हो गए, भले ही सवाल जितने किए आपने उतने करो, कोई दिक्कत नहीं, मतलब सवाल जो सही किए उतने रखो, लेकिन ये जो 18 है ये घट के अगर 4 हो गए तो मान के चलो कि आपकी रैंक तो वैसे ही बूस्ट हो गई। तो प्रज्वल के बारे में क्या इंफॉर्मेशन पता लगी कि वो बहुत ज्यादा गलत सवाल करता है, सही सवाल तो सही कर ही रहा है और वो लगभग लगभग ऊपर के बच्चों के बराबर कर रहा है, लेकिन गलत सवालों को ज्यादा समय दे रहा है। तो इसका गलती कहां होगी, सिली मिस्टेक, कैलकुलेशन मिस्टेक, वहां गलती होगी। He just have to spend some time with these 18 questions and write down कि मुझसे क्या-क्या गलतियां हो रही हैं। अगर उसने इस काम को रिलीजियसली किया तो उसमें डिफरेंसेस दिखना स्टार्ट हो जाएंगे, उसमें इंप्रूवमेंट दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। ये अभी तो चेंज हो सकते हैं, अगले बेड़ा फिर लास्ट के एक महीने में चेंज नहीं होंगे, ठीक है। बड़ा आगे चलते हैं। नेक्स्ट is, ये तो बड़ा ऐसी इंफॉर्मेशन है कि अगर आपने अपनी एरर्स को अगर मान लो कि 25% कम कर दिया होता तो आपके 186 की बजाय 208 मार्क्स आए। ये तो बड़ा ठीक है, बहुत ही ऐसे थ्योरेटिकल सी बात हो गई, क्योंकि इन एरर कम करना तो ऑफकोर्स एक बहुत बड़ा कंसिस्टेंट एफर्ट है, बट फिर भी आपको एक दिशा दर्शाता है कि यार मैं अगर 25% भी अपनी गलतियां कम कर लूं तो मेरा नंबर 208 के आसपास आ जाएंगे, ये बताता है, ठीक। नेक्स्ट is, बड़ा आगे चलते हैं। ये सारे के सारे बड़ा आप जो एनालिसिस है वो इंडिविजुअली आप सब्जेक्ट वाइज भी देख सकते हो, मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ ओवरऑल दिखाई है। नेक्स्ट is बड़ा time and behaviour, extremely important information, आराम से सुनिएगा। इसमें यह बताया गया कि आपने सही सवालों के साथ कितना टाइम स्पेंड किया, गलत सवालों के साथ कितना टाइम स्पेंड किया, और जो सवाल छूट दिए उनके साथ कितना टाइम स्पेंड किया। अगेन बेटा जो मैं कंपैरिजन कर रहा हूं वो बेटा मैं मोस्टली ऐसे करने की कोशिश करता हूं कि लेट से प्रज्वल और टॉपर को देखते हैं। प्रज्वल ने सही सवालों के साथ 114 और टॉपर ने बेटा 142। प्रज्वल ने गलत सवालों के साथ तिरपन मिनट के आसपास का समय बिताया है और टॉपर बच्चे ने सिर्फ 14 मिनट्स के आसपास ही टाइम स्पेंड किया है। जो बेटा टॉप 10% वाले बच्चे उन्होंने तो सिर्फ 12.8 मिनट्स ही स्पेंड किया है। किसके साथ? जो सवाल गलत हो रहे हैं उनके साथ। It means that कि अगेन प्रज्वल बहुत ज्यादा गलत सवालों के साथ टाइम स्पेंड हो रहा है, हालांकि जो लास्ट वाला जो डेटा था वो भी लगभग लगभग यही बात बता रहा था। तो it means that कि हमें सिर्फ और सिर्फ गलत सवाल जो हमसे हो रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करने, कौन से कौन से कॉमन मिस्टेक्स मैं बार बार रिपीट करता हूं उनको आइडेंटिफाई करके उन पर लगातार काम करना है, तो ये धीरे धीरे हमारी दूरी, हमारी जो कमी है वो कम हो जाए।
बेटा नेक्स्ट is her subject में आपने कितना टाइम स्पेंड किया, बेटा एक बार देखना। अगर मैं टॉपर के साथ कंपेरिजन करूं तो बेटा फिजिक्स के अंदर 54 इसने, टॉपर ने 58। केमिस्ट्री में जिसमें प्रज्वल के मार्क्स सबसे कम थे उसमें प्रज्वल ने 36.8 मिनट्स दिए हैं, टॉपर ने 55 मिनट्स दिए हैं। It means that chemistry was not that easy, क्योंकि टॉपर ने भी 55 मिनट्स तो दिए हैं उसके अंदर। प्रज्वल ने कम समय दिया है, कम समय दिया है, उसके पीछे ये भी कारण हो सकता है कि उसने मैथ्स को बहुत ज्यादा समय दे दिया हो, जैसे 89 मिनट्स के आसपास दे दिया, मतलब पूरे पेपर का आधा हिस्सा उसने सिर्फ और सिर्फ मैथ्स को दे दिया, तो ये थोड़ा ज्यादा हो गया। मुझे ऐसा लगता है कि मैथ्स जो है लगभग लगभग 80 मिनट के आसपास में निपट जानी चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि ये 9 मिनट उन्होंने एक्स्ट्रा दिए हैं। अगर वो केमिस्ट्री में थोड़े ज़्यादा प्रिपेयर्ड होते, ज़्यादा पढ़ के आते, और अगर ये 9 मिनट अगर उन्होंने अगर मान लीजिए कि केमिस्ट्री पर लगाए होते तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा वो ज्यादा नंबर ला सकते थे। ठीक है, आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट is कितने सवाल ऐसे हैं जो एक मिनट से कम में सही हो सकते थे। अब सुनना इस बात को, जो टॉपर वाला बच्चा है वो 21 सवाल ऐसे करे, करके आया है जो उसने एक मिनट से कम में सॉल्व कर लिए। ठीक है, प्रज्वल ने सिर्फ ऐसे 16 सवाल किए हैं जो उसने एक मिनट से कम में सॉल्व कर लिए होंगे। एक मिनट से कम सॉल्व होने वाले सवाल मोस्टली वो होंगे जो या तो मेमोरी बेस्ड होंगे, फॉर्मूला बेस्ड होंगे, ठीक है, सीधे फॉर्मूला पूछ लिया होगा, सीधे फॉर्मूले का एप्लीकेशन पूछ लिया होगा, या कोई सवाल आपने पहले से कर रखा होगा उसका रिजल्ट होगा वही आ गया होगा। तो it means that कि यहां पर भी अच्छी खासी एक, एक स्कोप बचता है कि हाँ यार मैं चीजें थोड़ी सी ज्यादा याद रखूं, मैं अगर थोड़ा सा याद रखने पे, रिजल्ट्स याद रखने पे अगर मैं फोकस करूं तो मैं काफी सारे सवाल ऐसे भी सही कर लूंगा जो मैं एक मिनट के अंदर भी निपटा सकूं। तो मुझे ऐसा लगता है कि प्रज्वल थोड़ा सा यहां पर हल्का सा और बेटर कर सकता था। फेयर इनफ, आगे चलते बेटा, नेक्स्ट is question level पे आते हैं। देखना बेटा, मैं एक बार इसमें फिजिक्स वाला ही मैंने इसके अंदर खोल रखा है जो पोर्टल है, बेटा सुनना। पहला वाला सवाल प्रज्वल ने सही किया है, बाकी बच्चों ने भी ध्यान से अगर देखो तो टॉप टेन परसेंट में, टॉप टेन परसेंट वाले जो बच्चे हैं उनमें से अस्सी परसेंट बच्चों ने सही किया, बीस परसेंट बच्चों ने सवाल नहीं किया। It means that कि सवाल is decently fine. प्रज्वल ने इसमें दो घंटे तैंतीस मिनट के आसपास का समय लगाया है और जो टॉप टेन परसेंट वाले जो बच्चे हैं उन्होंने भी लगभग लगभग इतना ही समय इस सवाल के अंदर लगाया है। It means that कि it's everything is fine, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं, अगला सवाल अगर देखें तो बड़ा ठीक है, प्रज्वल के चार मार्क्स आए हैं और जो टॉप टेन परसेंट वाले बच्चे हैं उनसे सौ परसेंट बच्चों ने सही किया, मतलब सारे बच्चों ने वाला सवाल सही किया। It means that सवाल बड़ा ऑफकोर्स काफी आसान है। अगेन टाइम की अगर बात करें तो प्रज्वल ने लगभग लगभग एक मिनट के आसपास का समय लगाया, प्रज्वल did really fine. बाकी बच्चों ने एक मिनट से ज्यादा का समय भी लगाया। It means that कि प्रज्वल ने वाला सवाल काफी फास्ट किया है, ये इंफॉर्मेशन बच्चे को पता लगी। नेक्स्ट आगे वाला सवाल, ये सवाल थोड़ा सा बड़ा ध्यान देना।
प्रज्वल ने गलत किया है, माइनस वन नंबर आए हैं और एक मिनट चौबीस सेकंड के आसपास का समय भी लगा है। जो टॉप टेन परसेंट वाले बच्चे हैं उनको भी समय लगभग लगभग इतना ही लगा है, लेकिन अगर ध्यान से देखो तो टॉप टेन परसेंट वाले बच्चों में से सब बच्चों ने ये वाला सवाल सही किया, हंड्रेड परसेंट बच्चों ने सवाल सही किया, प्रज्वल को छोड़ के सारे बच्चों ने, मतलब सारे ऊपर के जो दस परसेंट वाले बच्चे हैं उन सबने वाला सवाल सही किया। It means that कि ये वाला सवाल थोड़ा सा डुएबल था और प्रज्वल से नहीं हुआ। तो इस वाले सवाल को सीरियसली लेना है। अगर यही वाले सवाल के अंदर मान लो कि टॉपर में से पचास परसेंट लोग ही सही कर पाते तो हम ही मानते कि हाँ ठीक है सवाल टफ है। अब मानना पड़ेगा कि सवाल उतना टफ नहीं है और बाकी बच्चे कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सवाल ऐसा है जिसके साथ प्रज्वल को थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना चाहिए। अगला और देखते हैं बेटा, ध्यान देना, ये सवाल अगेन बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन बताएगा। ऊपर के दस परसेंट बच्चों में से सिर्फ चालीस परसेंट बच्चे सवाल सही करके आए, बाकी बेटा साठ परसेंट बच्चों सवाल छोड़ चुके, ठीक है। इसमें प्रज्वल ने सवाल सही भी किया है और एक मिनट सत्ताईस सेकंड में ये वाला सवाल कर भी लिया है। बाकी बच्चों ने लगभग लगभग समय इतना ही लगा है। It's good, इसका मतलब बेटा ये वाला सवाल प्रज्वल ने काफी थोड़ा सा अच्छा किया। ऐसे बेटा लगातार हम सारे सारे इंफॉर्मेशन इसके अंदर से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ये वाला सवाल अपने आप में एक बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन बता रहा है। प्रज्वल के नंबर तो इसमें चार आए हैं और अगेन टॉप टेन परसेंट बच्चों में से अस्सी परसेंट बच्चों ने, मतलब ऊपर के जो दस परसेंट वाले बच्चे हैं उसमें से हर दस में से आठ बच्चे ने ये वाला सवाल सही किया, बट उन्होंने इस सवाल के अंदर सिर्फ और सिर्फ वन पॉइंट सेवन मिनट के आसपास लगाए, मतलब एक मिनट बयालीस सेकंड के आसपास का समय लगाया। लेकिन प्रज्वल को इस सवाल को करने में लगभग लगभग पौने चार मिनट के आसपास का समय लगा है। सवाल उतना टफ नहीं था, Prajwal took too much of time in this question. It means that कि उसको एक बार टाइम स्पेंड करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि यार इस सवाल के अंदर ऐसा क्या था कि बाकी बच्चों ने जल्दी कर लिया और मुझे टाइम लग गया। उन्होंने फटाफट पैरेलल एक्सिस थ्योरम वगैरह लगा ली, उनको हो सकता है कि रिजल्ट्स बेटर तरीके से याद हो, हो सकता है कि हमने पहले सवाल किया हो फिर कुछ गलत हो गया हो और फिर मैंने वापस से किया हो। ऐसा भी हो सकता है कि पहले दो मिनट मैंने सवाल किया और फिर ऑप्शन चेक किया तो मेरा जो आंसर आया वो ऑप्शन में नहीं था, फिर पता लगा कि मैंने कैलकुलेशन मिस्टेक कर ली। तो इससे ये बात पता लगती है कि जब भी मैं सवाल करूंगा थोड़ा सा कॉशियस एफर्ट्स डाल के कोशिश करूंगा कि मैं कैलकुलेशन मिस्टेक ना करूं, ठीक है। वो तो अच्छा हुआ कि जो आंसर मेरा आया वो ऑप्शन में नहीं था, अगर ऑप्शन में होता तो मैं टिक लगा गया तो उनको माइनस वन मिलते। तो एक बार अगर प्रज्वल इस सवाल के साथ वापस से अगर टाइम स्पेंड करेगा तो उसको पता लग जाएगा कि मेरे को पौने चार मिनट क्यों लगे और बाकी बच्चों को एक मिनट बयालीस सेकंड के आसपास का समय क्यों लगा, इतने कम समय उन्होंने क्यों कर लिया। अगर उसे लगा कि हाँ भाई मैंने यह सवाल दो बार किया और पहली बार मैंने गलत किया, तो वो थोड़ा सा कोशिश रहेगा अगली बार कैलकुलेशन करते वक्त, तो थोड़ा सा कॉन्शियस एफर्ट्स भी लगाएगा कि मेरे से कैलकुलेशन मिस्टेक्स ना हो, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन बड़ा लगातार बच्चा हर सवाल के साथ अगर एफर्ट डालेगा तो लगातार वो करता रहेगा। बेटा लगभग लगभग ऐसी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर लगातार आपको मिलती जाएंगी। टेक्स्ट सॉल्यूशन अगर देखने हो बेटा आप यहाँ से इसका टेक्स्ट सॉल्यूशन वगैरह देख सकते हो, आसान आसान से ये सवाल रहे। आगे चलते बेटा, ठीक है। नेक्स्ट is, ऐसा आप सारे सवाल का एनालिसिस इंडिविजुअली हर क्वेश्चन का आप एनालिसिस देख सकते हो। डिफिकल्टी वाली बात पे आते हैं, अगर हम ध्यान से देखें तो प्रज्वल की अगर बेटा बात करें तो उसने इजी वाले चौंतीस सवाल सही किए और छह गलत किए, ध्यान सुनना। और जो मीडियम क्वेश्चंस थे, जो मतलब इजी और टफ के बीच में मॉडरेट वाले क्वेश्चन थे, उसमें 14 क्वेश्चन सही किए और 10 गलत किए, मतलब 24 में से 10 सवाल तो उसने गलत ही कर दिए। और जो हार्ड सवाल थे उसमें से तीन सही कर दिए, दो गलत दिए, it's fine. पाँच टफ सवाल थे, वैसे तो खैर पाँच टफ सवाल थे, उन पाँच टफ सवालों में से मैं ये बेटा पाँच तो छूट के उनको, उनके, उनको डिस्कस नहीं कर रहा। जो पाँच टफ सवाल उसने किए उसमें से उसने तीन सवाल सही कर दिए, it's fine, ये बहुत सही है, बुरी बात नहीं है। बुरी बात ये है कि 24 सवाल जो उसने मॉडरेट लेवल के थे उसमें से उसने 10 सवाल सही, 10 सवाल उसने गलत। ये डेटा थोड़ा सा डेंजरस है। इसका मतलब जितने मॉडरेट टाइप ऑफ क्वेश्चंस थे उसमें से लगभग लगभग उसने 40-41% के आसपास सवाल गलत किए। तो it tells a story कि यार तू कहां फंस रहा है, तो टफ सवाल में इतना फंस नहीं रहा, और टफ सवाल में अगर तू फंस भी रहा है तो इतना सब फंसते हैं, तीन पांच में से बेटा दो सवाल गलत हो रहे हैं, तो यहां पे चालीस परसेंट उसकी इनएक्यूरेसी है, यहां पे चालीस परसेंट इनएक्यूरेसी है। ये चालीस परसेंट इनएक्यूरेसी समझ में आती है, लेकिन जो मॉडरेट क्वेश्चंस हैं उनमें अगर तुम चालीस परसेंट अगर सवाल गलत कर रहे हो तो वो अंडरस्टेबल नहीं है। It means that he have to spend more time with moderate type of questions. जो सवाल थोड़े से इजी और टफ के बीच में हैं, जिन सवालों के अंदर थोड़ा सा थोड़ी सी पेचीदगी रहती है, हो सकता है कि दो फॉर्मूला एक साथ लगते हो, हो सकता है कि फॉर्मूला एक ही लग रहा हो लेकिन लैंग्वेज थोड़ी सी अच्छी हो, इस तरह के सवालों के साथ उसे टाइम थोड़ा सा ज्यादा स्पेंड करना चाहिए। ठीक है, तो बड़ा ये इंफॉर्मेशन भी काफी आपके बड़ा काम की आएगी। इसमें बड़ा जो अगेन जो अलग अलग सवाल है बेटा, मीडियम कौन सा है, टफ कौन सा है, सारे सारे इसके अंदर ऐसे नीचे दे रखे। नेक्स्ट is again बेटा ये सारे सारे एनालिसिस सब्जेक्ट वाइज भी है, ठीक है। नेक्स्ट is extremely important कि आपका स्टेमिना कितना है, आपके जो 180 मिनट है और उसमें आप किस तरह से एग्जैक्टली काम करते हो। इन 180 मिनट को मैंने चार पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, 45 मिनट, 45 मिनट, 45 मिनट, 45 मिनट। आप भी जब एग्जाम दें तो आप अगेन इस बात को एनालाइज करें कि आप हर 45 मिनट में कैसे कैसे परफॉर्मेंस कर रहे हो। भले आपके पास एनालिसिस ना हो, लेकिन आप एक बार हल्का सा एफर्ट डालें। पहले 45 मिनट के अंदर बच्चे के 45 नंबर आए हैं, अग-, अगले 45 मिनट में 52 नंबर आए, एक्सट्रीमली गुड। अगले 45 नंबर में 55 नंबर आए, एक्सट्रीमली गुड। नंबर खराब आए सिर्फ और सिर्फ लास्ट वाले क्वार्टर के अंदर 34 नंबर। ये बहुत ही रेगुलर ट्रेंड है, बल्कि मुझे तो ऐसा लगता है कि इस बच्चे ने रेगुलर ट्रेंड से थोड़ा सा स्टेमिना के हिसाब से अगर देखें तो बेटर किया है। अदरवाइज मोस्टली बच्चे क्या करते हैं कि पहले वाले क्वार्टर में अच्छा करते हैं, दूसरे में उससे थोड़ा सा कम करते हैं, तीसरे में उससे थोड़ा कम करते हैं, और लास्ट में तो लगभग लगभग परफॉर्मेंस यही रहती है। इस बच्चे ने तो काफी हद तक तीन क्वार्टर तक मतलब लगभग लगभग 135 मिनट तक अपना स्टेमिना अपना जगाए रखा है। लास्ट के 45 मिनट में इसने इस बच्चे ने थोड़ी सी हार मानी और वहां पर जाकर इससे calculation mistake, silly mistake, focus की दिक्कत हुई है। समझ गए इस बात को? यहां जाके उससे दिक्कत हुई है। तो लास्ट के 45 मिनट में इस बच्चे ने उस हिसाब से परफॉर्मेंस नहीं दी जैसे उसने पहले 135 मिनट में दी है। अगर इसमें भी उसने लगभग लगभग वही परफॉर्मेंस अगर दे दी होती तो उसके बेटा लगभग लगभग 17-18 नंबर और आते। अब इस बच्चे को इससे क्या सीखना चाहिए? और ये ऐसा मत बात समझना कि सिर्फ इस बच्चे के साथ ऐसा है कि मोस्टली बच्चों के साथ इंफॉर्मेशन आएगी। इससे ये पता लगता है कि मुझे 3 घंटे लगातार बैठने की आदत नहीं है। इसका मतलब ये है कि मैं लगातार 3 घंटे बैठकर पढ़ाई नहीं कर सकता। इसका मत-, मतलब यह है कि अब मुझे अपनी मेरी बॉडी को, मेरी साइकिक को, मेरे दिमाग को 3 घंटे लगातार बिठाने की आदत डालनी है। वो एक दिन में नहीं, नहीं डलेगी, एक महीने में नहीं डलेगी, लेकिन अगर लगातार एफर्ट्स मारूंगा, कंसिस्टेंट एफर्ट्स मारूंगा, लगातार मैं कोशिश करूंगा कि दिन में मैं एक बार कम से कम 3 घंटे तो लगातार पढ़ाई करूं ही करूं, तो ये पता तुम्हें बड़े आराम से आइडिया लग जाएगा कि अगले 2-3 महीने में ऐसा हो जाओगे तुम लोग कि 3 घंटे आराम से अच्छी पढ़ाई कर। समझ गए इस बात को? तो ये जो स्टेमिना वाले जो परफॉर्मेंस है ये हमें ये बताती है कि हम कितना परफॉर्म कर रहे हैं। तो आप कहीं भी अगर मान लो कोई बच्चा कहता है कि सर मेरे पास ये वाला एनालिसिस नहीं है, कोई बात नहीं, फिर तो तुम चेक करो, तुम हल्का सा एक बार अपने जिस टाइम तुम एग्जाम दे रहे थे उस टाइम को रिवाइंड करो और देखो कि यार लास्ट के 45 मिनट तुमने कितनी सिली मिस्टेक की। You will find that कि लास्ट के 45 मिनट में या लास्ट के आधे घंटे में सबसे ज्यादा सिली मिस्टेक, सबसे ज्यादा कैलकुलेशन मिस्टेक तुमसे हुई होंगी। तो इसका इलाज है, इलाज ये है कि अपने को 3 घंटे लगातार बैठने की आदत डालनी पड़ेगी। टेस्ट तो देने देने हैं, टेस्ट देकर तो 3 घंटे बैठने की प्रैक्टिस हो ही जाएगी, लेकिन उसके अलावा जब मैं घर पर पढ़ाई कर रहा हूँ, भले मैं घर दिन में 6 घंटे पढ़ता हूँ, लेकिन उस 6 घंटे में से कोई 3 घंटे ऐसे होने चाहिए जिसमें मैं लगातार बैठकर पढ़ाई करूं, तब जाके ये जो स्टेमिना वाली जो बात है ये अच्छी खासी रहेगी और चारों क्वार्टर के अंदर आपकी परफॉर्मेंस बराबर रहेगी। आइडियली चारों क्वार्टर के अंदर आपकी परफॉर्मेंस लगभग लगभग बेटा बराबर होनी चाहिए। अगर इस बच्चे के बेटा चारों क्वार्टर में अगर परफॉर्मेंस अगर बराबर होती तो ये बच्चा लगभग लगभग 200 नंबर को क्रॉस बड़े आराम से कर चुका होता। I hope बेटा सारी सारी बात आपको समझ में आई गई होगी। किस तरह से बेटा एनालाइज करना है मैंने आपको काफी हद तक बेटा आपको सारे सारी इंफॉर्मेशन दे ही दी है। मैं एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और भी बेटा आप लोगों को देता हूं। मैं इस बात को बार बार बोल ही रहा हूं कि बेटा लगातार आप टेस्ट दिया करो, टेस्ट देना बहुत कंपलसरी है। जो बच्चे यूट्यूब से पढ़ाई कर रहे हैं और उनको उनके पास कोई टेस्ट देने का कोई और जुगाड़ ना हो, वो कंपटीशन की कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। इस कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज के अंदर प्रवीण के 10 बेटा जो रेगुलर टेस्ट होंगे वो होंगे, जिसमें क्यूमुलेटिव टेस्ट होंगे, पीरियोडिक टेस्ट होंगे, वो लगातार आपके पास होंगे। अल्टीमेट टेस्ट सीरीज बेटा आपके पास होगी जिसमें 15 15 पंद्रह फुल सिलेबस टेस्ट बड़ा पंद्रह फुल सिलेबस टेस्ट, ये पंद्रह full syllabus test JEE main one से पहले, ये बड़ा पंद्रह full syllabus test JEE main two से पहले। एटीएस मतलब बेटा एडवांस टेस्ट सीरीज, इसमें लगभग लगभग पंद्रह से बीस के आसपास एडवांस के आपके रेगुलर टेस्ट आएंगे। इनका मोस्ट ऑफ the time जो होगा वो बेटा मेंस वन से एडवांस के बीच में और मेंस टू से एडवांस के बीच के टाइम बेटा ये पंद्रह टेस्ट आएंगे। ये वैसे बेटा टेस्ट तो पंद्रह इंटू दो होंगे, मैंने काउंट इनको पंद्रह किया क्योंकि हर टेस्ट में ऑफकोर्स दो पेपर होंगे, जैसे एडवांस दो पेपर होते हैं बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही, और लेवल बिल्कुल जैसे एडवांस का होता है वैसा ही। बिट सेट के बेटा आपके पास कुल मिलाकर पंद्रह पेपर, पांच प्लस पंद्रह पेपर होंगे बड़ा, इसमें से आपके ये जो पांच टेस्ट होंगे ये पांच टेस्ट होंगे, पंद्रह बड़ा आपके फुल सिलेबस टेस्ट होंगे, आपके बीस टेस्ट बड़ा आपके पास ऐसे होंगे। ऐसे M H T C E T के बेटा पांच पेपर होंगे, डब्ल्यू बी जे ई के आपके पांच पेपर होंगे, यू जी डब्ल्यू का जो पेपर होता है ट्रिपल I T Hyderabad का उसके आपके छह पेपर होंगे। कुल मिलाकर बेटा ये आपके पास इक्यानवे के आसपास बेटा ये सारे के सारे आपके पास टेस्ट रहेंगे। इनके साथ जित-, इनके अलावा जितने भी चैप्टर हैं उन सारे के सारे चैप्टर वाइज टेस्ट भी आपके पास अवेलेबल रहेंगे। हाँ, ये जरूर ध्यान रखें कि हमने जो चैप्टर वाइज टेस्ट बना रखे हैं आपके लिए, उसके अंदर पर चैप्टर बड़ा पच्चीस या तीस सवाल नहीं है, हमने उनके अंदर पर चैप्टर में पचास सवाल डाल रखे हैं। क्योंकि जैसे मान लो कोई बच्चा कह दे कि सर मुझे आरबीडी का टेस्ट देना है, बिल्कुल तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आरबीडी का जो टेस्ट होगा उसमें से तीस सवाल नहीं होंगे, पच्चीस नहीं होंगे, उसमें पचास सवाल होंगे, क्योंकि जब हम ये चाहते हैं कि सारी सारी चीजें कवर हो तो सवालों की संख्या थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए। तो ऐसे बेटा आपके पास रफली मान के चलो बेटा सेवेंटी फाइव या नाइन्टी के आसपास आपके पास जो चैप्टर्स हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के मिलाकर सबके चैप्टर वाइज टेस्ट भी आपके पास अवेलेबल रहेंगे। इन सारे टेस्ट का टेक्स्ट सॉल्यूशंस, वीडियो सॉल्यूशंस भी आपके पास अवेलेबल रहेंगे। ये कंपटीशन डिजिटल जो वेबसाइट है और या फिर कंपटीशन डिजिटल जो ऐप है वहां से बेटा आप इसको बाय कर सकते हो। टू ट्रिपल नाइन की बेटा इसकी फीस है। इंडिविजुअली अगर बेटा हम सारे के सारे अगर टेस्ट को अगर बाय करेंगे तो फीस जो होगी वो काफी ऊपर जाएगी। अगर सारे के सारे टेस्ट अगर तुम कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज में अगर बाय करते हो तो थ्री थाउजेंड के आसपास, टू ट्रिपल नाइन के बेटा आसपास आपकी ये फीस रहेगी। ये बेटा आप, अ, मैं इस बात को समझा दूं कि बेटा कंपटीशन डिजिटल डॉट कॉम अगर आप वेबसाइट पर अगर जाओगे तो ऐसा बेटा आपको इंटरफेस नजर आएगा। अ, वहां पर आप टेस्ट सीरीज पे जाइएगा। टेस्ट सीरीज में आप हल्का सा बड़ा ऐसे स्क्रॉल करोगे ना ऐसे, तो आपको ऐसे दिख जाएगा यहाँ कहीं comprehensive competition comprehensive test series दो हज़ार पच्चीस। इसको बड़ा आप यहाँ से आप बाय आउट कर सकते हो। और ध्यान रखना इस बात पर ना कि जैसे आप इसमें ऐड टू कार्ट करोगे तो बेटा बाद में रजिस्टर now पर जाते ही फोन नंबर वगैरह आएंगे, फोन नंबर से आपका ओटीपी निकल जाएगा और ओटीपी से आपका लॉगिन हो जाएगा। इस बात पर गौर कीजिएगा कि टेस्ट देने बहुत कंपलसरी है, टेस्ट दीजिएगा, टेस्ट से पहले एनालाइज, सॉरी टेस्ट से पहले रिवाइज कीजिएगा और उसको बड़े आराम से एनालाइज कीजिएगा, तब जाके बड़ा सारी सारी बातें बनेंगी। जिन बच्चों के पास अपने इंस्टीट्यूट के टेस्ट हैं बिल्कुल आराम से इत्मीनान से अपने इंस्टीट्यूट के टेस्ट दीजिए। जिन बच्चों के पास अपने इंस्टीट्यूट के टेस्ट नहीं है वो बच्चे बेटा कंपटीशन कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज के टेस्ट प्लीज दीजिएगा, इनसे आपको बहुत फायदा मिलेगा। अगेन बेटा ठीक है, टीचर तो सिर्फ बोलता है, मानने वाले बच्चे कम होते हैं, but again I strongly believe कि जो बच्चा इस बात को मानेगा उसके परफॉर्मेंस में फर्क पड़ेगा ही पड़ेगा। और लड़ाई लंबी है, मतलब एक्चुअल एडवांस का जो एग्जाम है बेटा नौ महीने दूर है, नौ महीने में खूब समय, नौ महीने दस महीने के आसपास का समय बचा है। इस नौ महीने में दो सौ सत्तर दिन है। दो सौ सत्तर दिन अगर हर बच्चा मान लो कि दस दस घंटे पढ़ता है तो अभी भी लगभग लगभग मुझे ऐसा लगता है कि दो हज़ार सात सौ घंटा या फिर तीन हज़ार घंटे के आसपास का समय बचा हुआ है। लेकिन अगेन ग्रेजुअली धीरे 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 इंक्रीज तभी होंगे जब रेगुलर टेस्ट दोगे, हर टेस्ट को एनालाइज करोगे, अपने परफॉर्मेंस पे काम करोगे, अपने कमियों को ढूंढोगे, उन कमियों को धीरे धीरे दूर करोगे। एक दिन में ऐसा नहीं होगा, एक महीने में ऐसा नहीं होगा, लेकिन अगर ऐसे कंसिस्टेंट अगर एफर्ट्स लगाओगे तो पहले जेईई मेन में नंबर भी अच्छे आएंगे, एडवांस में भी नंबर अच्छे आएंगे, जो बिट सेट या फिर जो भी डब्ल्यू बी जेई या फिर जो उनके बाकी एग्जाम है उनमें आपके नंबर अच्छे ही आएंगे। बट प्लीज ये मेरी बात माने कि टेस्ट जरूर दें, ठीक है। ऐसे फिर भी अगर आपके मन में कोई बात रह गई हो, कोई शंका रह गई हो तो मुझसे जरूर पूछ लेना, मैं कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। वीडियो थोड़ा सा बड़ा इसलिए होगा कि बेटा मैंने सारे सारे पॉइंट्स वो जो खास तौर से एनालिसिस वाले थे वो समझाए, वो सारे पॉइंट बेटा मेरे ख्याल से सारे बच्चों को समझ में आ भी गए होंगे। फिर भी कोई शंका हो, कोई बात हो तो मुझे बताना। पढ़ाई करते रहेगा। All the best, bye.